आयुर्वेट समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो नुस्के हमारे वैद्यों की राय के मताबिक होते हैं इसलिए हमारे चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लें आप चाहते हैं कि नौटिफिकेशन आपको मिले तो आप बेल आइकन को प्रेस कीजिए नौटिफिकेशन आपको घर बेठे और सबसे पहले मिल सकेंगे दोस्तो इलाइची स्वास्त के लिहाज से अच्छी मानी जाती है हलाकि इसका सेवन आमतोर पर मसाले की रूप में किया जाता है लेकिन इसका प्रियोग करके कई बिमारियों से निजात मिल सकती है इलाइची दो प्रकार की होती है छोटी इलाइची तथा बड़ी इलाची को मसालों की महरानी कहते हैं तीब्र सुगंद और स्वात की वज़े से इसका इस्तिमाल विभिन ब्यंजनों में होता है अरोमा थेरेपी में भी इलाची के तेल का इस्तिमाल किया जाता है जहां बड़ी इलाची को हम ब्यंजनों को लजीज बनाने के लिए एक मसाले के करते हैं वहीं चोटी एलाइची बिंजनों में खुशभू बढ़ाने का काम करती है दोनों ही प्रकार की एलाइची हमारे स्वास्त पर प्रभाब डालती है दोस्तों मुह की दुरगंद के क्या कारण है पहले इन पर ध्यान देते हैं फिर उसके बाद हम आपको बताएंग कि भीगी हुई इलाइची का खने से क्या लाब होता है जिन लोगों के मुह में अक्सर दुर्गंद आती है वो लोगों से मिलने में कतर आते हैं हमेशा मुह को ढग कर रखते हैं थोड़ी थोड़ी देर पर माउथ फेशनर का प्रियोब करते हैं विवाह के बाद अपने साथ रहना या डाइटिंग करना अब मुह की बदवू के लिए इलाइची का इस्तेमाल कैसे करेंगे जरा देख लीजिए यदि आपके मुह में बदवू आती है तो इसे घरेलू तरीके से दूर करने का ही प्रयास करें क्योंकि बाजारों में मिलने वाली दवाएं आपको कुछी दिन में महसूस होने लगेगा और आपके मुह से बदवू आना बंद हो जाएगी अब और लाइची के देख लेते हैं जिनकी सांसों में दुरगंद आती है वे लोग रोजाना सिर्फ एक लाइची खाकर अपनी सांसों की दुरगंद को दूर कर सकते हैं क्योंकि इ कर दिया सूजन आदी में बहुत अधिक लाब देती है लाइची रेड बलर सेल्स के निर्मान में महत्पून भूमी का निवाती है यह शरीर से विशेले तत्वों को बाहर कर फ्री रेडिकल्स से मुखाबला करती है यह हमारी पाचन तंत्र को मजबूत बनाती है पाचन त जंदर से जोड़ी कोई भी समस्या है तो रोजाना एक लाइची का आप सेवन जरूर कीजिए दोस्तो आईरवेद समाधान जीवन जीनी की एक पद्दती है जिसमें बताएगा इन उसके वैत्तियों की राय के मुताबिक होते हैं जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक् लाइक और शेयर कीजिए आईरवेद समाधान क्योंकि आईरवेद समाधान है हर रोग करनिदान